अश्रिकाल जी न्यूज एशिया पंजब भी देख रहे हूं तुसी ते मैं हां कुलवन सिंग एक वर फिर एक नमें कंसेप्ट देनाल मैं और डॉक्रम चुहान तदे रूबरू होयां ते अजदा देडा विशा रहेगा ओ उदा कितना किते सर्दियां दे मौसम देनाल यह फ्यां प्रफिफड्य बॉक्स मातविशन दे ही प्रावल्म देट büyूर्य व्शुण हो सर्दिया दे मौसम दे ज़च अश्या ओनापन देनों कि इस दे विच जाके प्रावलम आउंदी है क्योंकि गफ ज्यादा हो धी है लंक्स दी प्रावलम क्यों हो यह निस्ट्प कुई लक्षां देने भी बचो कुछ ना कुछ होण वाला एंगे गड़ड हो जाएगी जे इंडिवेशन मिल दी आपनो इन्डिकेशन मिल दी आ कर रहे हैं तो अपने फाइदा हो रहे हैं जे उस नुकसान हो रहा है ता फिर उद्य असल इलाज की होना चाहिए ते की इलाज जाने चक्कर जी पहे रहांगे सब्सक्राइब को जिए आप अपने लंग्स नू ठीक कर सब्सक्राइब अपने जीवन जो है फर्सक्राइब सकते हैं और आपके घर के अंदर हैं जिससे आप ठीक हो सकते हैं हम लोग आते हैं उसके तरफ की दमा कैसे ठीक है पहले दर्शकों को थोड़ा सा यह बता दें दम ले रहे हैं दम अंदर गया नहीं आया तो इंसान खत्म है जो इतनी इंपोर्टेंट चीज है वो फिर क्योंकि वाइटल आजाता है इतनी वाइटल इतनी इंपोर्टेंट जो आर्गन है वो फिर क्या ऐसा करते हैं हम लोग क्या आसी बेकूफ ही कर देते हैं कि जिसकी वज़ा से वो बंदे की जान पर बने जाती है जो हमारे लंग्स है उसको आयर्विद में कफ का स्थान पताया गया कफ का जो प्रकृत स्थान नेचरोल पोजिशन है जो लंग्स के बीच के डायफ्राम और निचे के एरिया के बीच का स्थान है उससे निचे वाद का स्थान है तो वाद प्रित कफ जो है अगर वो बैलेंस टेट में रहेंगे तो हमारी डिजीज नहीं होगी तो जो कफ का स स्थान में उसमें अगर कफ ज्यादा जम जाता है खास करके जो बसंत रितु जब आने वाली होती है तो वो कफ जो है वो विक्रित वस्ता में चलब मलद वो उसका प्रकृप हो जाता है तो वो उसमें लोगों को अस्त्मा के अटैक और यह सब चीजे सियो पीडी का ब्रॉ दमा का और लंग्स की प्रॉलम्स के सबसे ज्यादा कारण है कि जो हमारी हवा जो अंदर जा रही है वो अगर पलुटिट ना हो तो पलुटिट जो हवा है वो एक मेजर कारण है लेकिन माफ कर ना रोकेंगी यह वारे बस नहीं हम कैसे रोक सकते हैं पर यह को दूर्स्ट् अपने बताया कि एक कंट्रोल में नहीं है तो उसका एलाज है कि हम अटलिस्ट एक्सराइज करें लंग्स की एक्सराइज पूरी बॉड़ी की भी करें तो अच्छे ही है नहीं यह रोक नहीं हो मैं एक्सराइज पर बाद में आएगी पहले हमें यह देखना होगा कि अंधर जाके क्या हुआ कि कर बडोगी एसर को यह विजातिय थे तब गया कोई-ट्राइज पार्टिकल चला गया कोई-पोलंग ग्रेंच चला गया उसे जाते ही जो पाइप है हमारी लंग्स की एर पाइप है उस पे जाके इंटरनल लैनिंग में रगड खा गया अग्स मे भार आती है, पट वो साथ में एक изменer बेजने हैं, उसको रगड़ देना है। तो बेक्टिरिया ने फिर वहान लड़ाई श्रू करते हैं कि मेरा घर बन जाए क्योंकि अगर सिद्धा जाएगा बेक्टिरिया तो उसको तो पकड़ा जाएगा पर उसकी लाइन में फस गया तो वह उसको घर मिल गया अब वहां पर जाके हमारे इम्म्यूटी के साथ तो वह inflammation से वह हुआ म्यूकस बनी श्रूगी जिसको बल गम बोलते हैं तो बनीशर ओगी आप हमारे लांग इंटरनल लाइनिग है और आनना इंटरनल लाइनिंग में वैसे और चAPPू शिलिया बोलते हैं वह रोग है ह। आपकी तरफ लाइजते रहते हैं कोई भी डश् वो भी हुआए है तो थो भी ब्लोक हो जाते है तो फिर वहारी mucus जमाँ हो निशे करती है उसको फिर हम body आफ्नीक कर सकते हैं फिर खुद से मसल का सारा लेकर खांसी याति है फिर उप slutола का भी क यह लोग इसे हैं कि चलो इंडुस्ट्री को तो हम बॉट वह घराटने वह चिन्टरोल नहीं करते हैं अपने पार्टिकल अंदर दालते हैं उससे और रगड़े लगती है और इस तरह का लाइश्टाइज दीते हैं, कि नहां के वल हमारे अंदर से रगड़े लग रही हैं, और बॉड यह बल्लड के अंदर भी ऐसे खान पान अपना लाइफटायल एसा रखते हैं, कि वो खानपान से भी ब्लड में भी ऐसे कैमिकल पैदा कर लेते हैं, कि वो हीलिंग करने में जो मुश्कला है शरील यह तो हो गया कि एर अंदर गया अंदर अंदर दंगन इस मैंसे, उसने पंढब अने कुछ रगड लगा के ती अंन्द बाटिया लग घये गए, जर एडाई हूई, यह पंद बन गया वहां पाईन बन गया रहें दॉख पर मुकस बन गया मुकस ने अंदर जाके वह ख़ उपर कर रहीं जाती है Tattop, जैसे ही क्यांकि मुझें तो नहीं गया, जाती है, क्योंकि मुझें झाले हैं, हम तो सिधे चल रहे हैं। मालो एक टत्व गया तो एक शींग आगी और अगर सो टत्व चल जाएं तो उसमें से नब्य तो चींग से बाहर निकल जाएंगे दो चार पांदस जो है वो आगे चल देगे तो चींग एक तरिका है जिसको बाड़ी से वो जो तत्तव जा रहे जो पार्टिकल जा रहे दस्ट के या पॉलन के इसको बाहर निकालने तेकिन हम लोग तो क्या बेबकूफी कर ने है शींग को रोकने के लिए लेग उपतारी तो प्र उससे भी निकावग आ तो फिर उस प रिफ के लिए ले लेते हैं कि मुझे छींग एना आए तो आपने ले लिया पुर तु आप एंटि लर्जिक नेचर में ऐसे हैं वो ले लो नेचर में ने ने जानना चाहता हूं कि जो हम लोग चींग को रोकने के लिए दवाई ले रहे हैं बिलकुल नहीं लेनी चाहिए नहीं क्यों ले लेनी चाहिए वो क्या करती है वह जो चींग रोकने के लिए दवाई हैं क क्या रही है जिसकी वज़ता लेना चाहिए वह दो स्याइब मारा two डिफैस इस तनो चींग है इस अब आई पषसधा बाहर निकालने का जो बाहर से कुई आ गया उसको बाहर निका इसको माना गया है। जिन वेगों को जो अच्छेजंग सब्सक्राइण सब्सक्राइबेन जर को सका ही। रोना आ रहा है तो रोलो तो ऐसे बहुत सारे अधारनिय वेग हैं इनको आपने रोक लें के लिए वो लगा लेते हैं बड़ा कुछ है तो वो धारन नहीं करना है उनको रोक रहना नहीं है तो इस तरह से एक अरवेद का कि नेच्रल चीक जो है उसको बिलकुन है रोक लोग हम लोगने क्या कि सामय नहीं है हमारे पास करहाँ मैंने काम पे जाना रही किसी दोस से भी मिलना है मेरे जैसे बीचते एन्यविव उक्रिदी करने कामरा के सामने भी बैठनात तो वह क्या करेगा वह क्लi अधियाक, यह पता किओ और यही तो नहीं है पता है, जिनको नहीं कनल इपका बसे ही ले लिया, नहीं है फुझ दिन चलता रहा वो बाद बाद कला है तुन हे तो नगर प्रणिकल सभॉब देखने शंते लिया सब्सक्राइब दो डाइब वर वाम कने के बाद वो फिर उसके शो है खांसिया हमिज दो और कि उसको चायर का बच्छिन श्रू जाती है तो बोलने में भी मुकस रिषा ज़पकल सकर आप है यहां सारा साइनस बढ़ जाता है मुकस बढ़ जाता है और और यहां पर एक दम से कई बार तो अस्तमे में ज़्या पर निकलने की पाइप इस तरह की शेप बन जाती है कि कि सिटी आती है तो उसको विस्लिंग साउंड केते हैं तो एक मिने शे मिने के टाइम है वो खुरोनिक हो जाता है जब conic हो जाता है, तो क्या उसको शांस लेने में तकलीफ होती है, उसको इसको खुछ और अजय को ने में कितना सवाई गजाता है? जौ एव ऐसको करने ही लाटने का समय हो जाता है? क्रॉप्राइबियर द्यपटिश हलते है। दमाए, COPD. तो कई बार दमाज होता है, वो दमे में क्या दो कि बल्गम कई बार निसुक्खा दमा भी वहते हैं, उसे बल्गम नहीं निकलती है, उसमें सिरफ सांस जगड़े जाता है, जो ब्रॉंक्योज होता है, एकदम से ऐसे जगड़े जाते हैं, और शोजाएं. और इस्टिराइड के टिके भी लगा देते हैं या पर नेबॉलाइजर लगा देते हैं अगर ज्यादा बल्गम तो उससे क्या कहते हैं वो ठीक हो जाता है तो अगरे तो लेकिन हमने उसका इलाज नहीं किया जो पहले चल रहा था बिल्कु कि इसकी वजह से हमारे अंदर यह सारा प्रावलम आई उसका इलाज मनें फिर भी नहीं किया वो फिर भी हम लोग जो है वो उसको और और तरीकों से उसको खराबी करने में लगे हुए हैं यह तो हो गया एक आहम साधानमसा तरीका जिसकी वजह से अम लोग यह कर रहे हैं तो लेकिन जो फेफडों में प्रावलम आई है आनी शुरू हुए है अब आनी शुरू है पिछले कुछ दहाकों से लेकिन अगर अगर हम पुरानी बात करें तो रेशा जो है वो बहुत पुरानी बीमारी है पुराना रेशा और यह चीजह है तो वो क्या बजा थी यह बहुत अच्छा स्वाल पूछा अच्छा श्रीर जो है पांच टत्व है थि यह दि उनिवर्स में भी प्रेजन भी है और इसी तरह चो पांच-statव है व् सीजह कम लोग प्राकृत्यां है णायlike अतो प्रकृत साइकल तो तो कफ का संचे पित का संचे वाईू. आज का संचे उतना sucks व्रत्कृत्य शीज़ म से की से अगुणके जोड़ा तो इसी तरह से आते यह नेच्रल ऑर ओर पर कोप कैसे होगा कि हमारे खान पान से अब कफ का प्रकोप, अगर हम कफज ही भोजन करते रहेंगे, गुरिष्ट भोजन, जो बहुत ज़्यादा सिनिक्द भोजन, गुरु आहार, जो कफ वर्दक है, कफ वर्दक आहार, जैसे चावल खाली है, मा की दाल खाली, और इस तरह के जो ऐसे जो स्त्रोतों को अवरोध क है, उन चैनल में ब्लोकेज अवरोध, स्त्रोतों वरोध, वो कफ से होता है, कफ मतलब बलकम, उसको बलकम की तरह आप समझ सकते हैं, तो इसका स्थान है, तो ये कफ का जो नेचुरल प्रकोप होने का समय है, वसंत्रितू, तो उसके आने से पहले ही आरवध में प्रक्रिय कि आप नेचुरल ही नसे करें, नसे माला कि नाक में कुछ तेल डालें, नाक में ऐसा कुछ सुंगें, इससे के वो चींके आएं, ताकि आपका जो आपका जो है शोदन हो जाए, शिरो ग्रेचन बदाया गया है, को इस तरह की जड़ी बूटी होती है, जिससे बहुर निकल अरो स्टिम लेने को बोला गया, इस मोसम में मैंने कैसे लाइफस्टैल जीना है, जो सफरीया को मौसम आज है, रितो एक चल और रितो में लोगों को युफ लोगाए, वो ड़ती होती है, तो वहसांत रितो में लोगों को कफ上. परकोप होने वाला है, तो ये दमा अस्वा ये प्रेसिप्रेट होंगे, तो सर्द रितु में ऐसा खान पान ऐसा ठीक रखें कि आपको ये परकोप होई नकाफता है, बहुत हैवी बोजन नाख है, जैसे दूद और दूसे बनी चीजे, दूद पनीर, दही, लसी, चाज, और चावल, रात को लेट नाइट डिनर, केला, ये जो हैवी और ग्रीजी जैसे में पूल गार, जिसमें जो ग्रीस जैसा या मुकस जैसा कोई सब्स्टांस है, वो ना ले और स्पाइसी ज्यादा प्रयोग करें, परन तू आज कल क्या लोगों में गर्मी पढ़गी, एसिडि में लोग कम करते हैं, पदिविभी जीज़िया है, इंडिया में भी कम ही है, बट यौरप मेरका मेंग मेरे से पेसे फिल्न हो सभी करते है hoffe moche करने मेरे फिल्न को थे तो कि मैम पिल्ली है थे मिरॉप यौन two ड्रा मेरे सौल किया उनका प्रेक्टीस करता हूं व की मै जो हूँ उस फैमिली में AI जो पूरी फैमल्ली उसकी स्मोकिक चुड़ा और नया अगा मैं तो एक पी रहा तो दूसरे को तो खुदी चलियागी उसका रहा है कि वहां पे इतनी पॉपलर रहा है कि लेडिज भी पी रही है और यंग लड़कियां भी पी रही है तो यह बहुत डेमजिग है लांस के लिए तो स्मोकिंग के लावा है जो मैंने बताया ना कि यह सीजनल अच्छी बताईए मैंने कहीं पढ़ा हुई है पतनी आप जैसे किसी ग्यानी पुरुष ने मेरे को बताया हुई है कि जो किसी को जुकाम लगता पराने जमाने में अगर आप पुराने जमाने की बात तो छोटे बच्चों को अकसर उनकी नाक बहती रहती थी थी आज नही से बहुत बढ़ा समद्द है कि उनका अम्यून सिस्ट्म ढाउ हो गया है मैं अब दाता हूँ जो छोटे बच्चों की नाक बैती है अब कफ वाद, पित और कफ जो है इनका मैंने सीजन के साब से पुता दिया कि प्रकोप का टाइम कफ है कि कफ कफ का प्रकोप टाइम वसं उप नहीं महाती है। जो पित काल है। रिषी मनियो्ट नध देखो nam २हीं हम स्व शव लिए, क्यूंकि जूखआप्ल गुछ्सा यह करने की त solventख़ शुउफ दिनिकलती है। तो पित का काल हो गया जैसे सीजन का मैंने अबता है ऐसे लाइफ टाइम भी है ऐसे बुड़ापे में वायू का काल है वायू में नहीं नहीं आती जोडों की दर्दे रहती हैं वायू बढ़ जाती तो लाइफ स्पैन को भी डवाइड कर दिया तो अब नाक जो है आज कल कि उनकी नाक बहने का मतलब है कि बॉड़ी में अगर कोई व्यातिय ततब आया तो अपने आपने अपने बाह निकल गया तो दो चाट दिन बहें कि फिर ठीक हो जागी नाक बहती रहती रहती थी प्रानिज बने में बच्चों की तो वो ठीक था हूँ नेचुरल है सब चीजों का अपस में मारी बोड़ी से रलेशन है ठीक है ठीक है थोड़ा सा टाइम का विद्यान रखना रहा है अच्छा यह बात बताईए कि जैसे अभी हमने बात की कि मतलब किस किस तरह से जो अब बोड़ी के अंदर अब्सक्शन आती है सांस में तो उसकी वज़ा स जहां बात की कि COPD की सियो पीडे की वाजा से बहुत स्खे कर रहा है जैसे कोई किसी कि सिमत की फैक्टरी में काम कर रहा है किसी ऐसी जगह जहां से धूल उट रही है, तो भी चलके अंदर जमा हो जाती है, अब यह ऐसी कंडिशन है, जिसको अवाइट नहीं कर पाते हैं, अवाइट नहीं कर सकते हैं, तो कि उसका काम है, उसने करना है, एक आपकी बाद से मुझे याद आ गया, कि एक ऐसी कंडिशन है, अमेरिका, में बहुत इंपोर्टन है, और उनको पता नहीं है, जो उनके जो यह वेंट वाला सिस्टम है, जो यह हीटर लगता है, और इसी लगता है, इंटरनल हीटिंग, उसमें इतनी दूल मिट्टी वह जमारती है, उसके उसके उससफाही नहीं करते हैं, तो उससे भी लंग्स के लंग्स के बहुता है, तो इसको अवाइड हम करनी सकते हैं, अब जो बीमारी बी अंदर आ रही है, बीमारी बी अंदर आ रही है, अवाइड भी नहीं कर सकते हैं, तो क्या इसका फिर हम वही करते हैं, जिसके वज़े से आगे चलके दमा बन जाए या फिर कुछ और ऐसा क तो गरम पानी वगरा रेगुलर पीए है उससे क्या कि उससे सर्कुलेशन ठीक रहती है विरुदहार आपने पॉयंट पकड़ लिया मेरा विरुदहार तो ओबिसली विरुदमी ऑपोजिट गरम तसीर के साथ ठंडा मत खाएं ज्यादा पनीर दही वगरा दही बल्ले दूद अब बल्ले से बनी मिठाई यह घ्रिस्ट बोजन नहा करें श्पेशली इन विंटर में जादा खाते है गरमी में तो पुसीर ने पुसीने में उड़ जाता सा लुदी तो तो आज कर लोग गरमी पे भी असी लगा कर दे रहते है उस और बात भी आना गर्मी में ऐसी चीज अगनी बाहर कम होगी अंदर के अगनी यॉलित हो जाए तो इस तरह से अगनी लिखा हुआ है तो अब अस्थमा की बात करें तो अस्थमा को बड़े अच्छे तरीके से आप घर बठे ठीक कर सकते हैं उसको प्रवेंट करने का तरीका ही है कि इन चीजों से बचो और होगी दालचिनी होगी अद्रक हो गया तुलसी होगी इन चीजों का सेवन शुरू करो अच्छा उड़ी यह अच्छी लगी होगी मेरे सुन लगता है कि उनको अच्छी लगी होगी यह बात अच्छी है उस्यानी बात की हल्दी इलाची दालचिनी चैसे आपने बोला अगनी किस में है खाने वाली कोँसी ए जुण जी जो गरम है व sto स devi इर बए इंट इर बाल षक को सब Adams बढऄती करहारा बडालो causing Raala पेली तो भी है उसलिगा भी किसी और कि तो इस अब अव अटीज इस तो हमारी अरवेदी चीज़ों से तो डड़ते हैंगी निए गरम चीज़ देदी गरम चीज़ों पहले आप पेन किलर खा रहे हो इससे असरीटी हो रही है जलन नहीं उसको छोड़ो उसको बैलेंस करो पहले तो दूसरा अद्रग तुलसी इसको थोड़ा थोड़ा मनलब पा उसकी चाय बनाड़ो पद्रग तुलसी हल्दी इसको उसमें वालो बीच में छोटी लाइची डालो बीच में कई बार मैं रोज बोल देता हूं वैसे रोज तो ठंड़ा है और उसको गुलाब उसको तासीर को थोड़ी बराबर करने के लिए गुलाब का फूल बैसे ही डा जाजेगा और उसकी गर्मी भी थोड़ी शानत हो जाएगी तो आप उसमें गुड़ डालें थोड़ा सा थोड़ा सा लगबग एक डली डालें चोटी सी गुड़ की टेस्ट के लिए तो वह आप चाय जो है दिन में एक बार पिये दो तिन बार मत पिये सुबह के टाय में एक बार पिलें और मिल्क प्रड़क्स टोटल बंद कर दें और उससे आपकी जो है वो बैलेंस में रहेगी यह अटैक नहीं आएगा तो दमा हो गया तो दमा अंदर जैसे हमने बोला कि उसको ऐससे करके उसकी जगा जहां सांस ने जाना है हवा ने भरना है उसकी उसकी ने और और विमार के ने बिमार लेगा जको फस्का या फिर शो है वो धनी बिस्लीव ने पाताएगा तो आपने जब फ़िस्टीज़़् पिर-टीम देंने के अभी के पास ज़्यदा समय यह कोась ले भी लेगा ठीक है तो अगर ज्व जदा बीमारा तो ले लेगा अगर आ पिछली बार आपने जम इंटर्व्य किया था तो आपने पता था कि किसी के पास ये नहीं है तो मेरे पास भी कुछ है जिसका मैंने अपनी टकनीक से मैंने बनाया है कुछ जाए बनाई थी अरजुटी मेरे को याद है आपने बोला है यहाट के लिए अरजणती किस्सों सौ तो कहाँ दमय के लिए भी कुछ ऐसा चाहए या कुछ ऐसा है ने के लिक लिए रेख टोश्षिर्टी निग होती है याद्री प्रतेनीक ुट टूष्टी प्रतेनीक शमया प्धू नज好吃 ने किछिस्साあ 7 ने के लिए भी ऑब एहों ब तो लाक्षनिक और व्यादी वाले तीनों मैंने पुनाई हुगी है, कि उस मैं कई बार पेशन को तीनों जे देता हूँ, एक साथ ही ले सकता हूँ, जो आपको सबसे पहले मैं ऐसी चीज बताता हूँ कि जो विमारे को जड से ठीक करने हैं, कि आपको को इसम्टम है या नही अप इसको लेना शुरू कर दो, इसको नाम ही प्राहन रक्षक चूरन रखा है, क्या वाका संजीवनी पूटे को प्राहन रक्षक मला प्राहन की रक्षा करने हुगी है, तो इसमें में डला के हैं, बता भी दता हूँ दर्श्कों को, कि अगर आपको ये मिल जड़ी विश्कों दूर करने बाला, इसको पन्जाबी में श्री भोलते हैं, श्री बिल्कु ठीप, श्री जो है अफी आयरुविद में उसकी प्रिशंसा लिखी है, और वे पंजाब में वैसे भी अवैलेबल है, श्रीष संस्कृत में बोलते हैं, तो उसकी जो बार्क है वो यू वाज़ा है वहां पर दमा नहीं हो सकता है, तो अनंत मूल बहुत ही इसको दमा भूटी बोला गया, इसको ब्रॉंकाइटस और यह श्यो पीडी और यह बल्गम वाली रोग और यह जो अस्थमा है, तो दमा भूटी जो है इसका नाम है टाइलोफोरा अस्थमेटिका, जो मैजिन करो लाटिन के लोगों ने इसका नाम अस्थमेतिका क्यो रखा लाटिन जिए नाम रखा टेप कोई मारे संस्कृित के रिशी मुन्यों ने तो नहीं रखा गया अंगली enough तो इन अनंत मूली रखा तो यह बोलते अगर शना बहुत लंबी चोड्यों है बहुत करती है और भारंगी जो है अर्विद में बताया गया है कि भारंगी जो है वो कफ नाशक है कफ को दूर करता है मुलथी जो है गले की खराश हो गले में खांसी बल गम तो आम सब लोगों को पता ही है कि मुलथी चूसने के लिए देते हैं तो मुलथी चूसे आप और इसमें वैसे ही अलड़ी है तो इसका एक चम्मर सुब़े शाम जातो वैसे ही खा ले हैं किसे लेना गरम पानी से ले ल मैं सुब़े शाम इस प्राण वैक्ष प्चूरन का ले उससे जो है जो भी लंग्स के रोग है सभी रोगों में रक्षा करेगा प्राणों की व्यादी माला कि जिसको डिजीज है उसको रिलीफ भी तो मिले, इमिजेट रिलीफ मिले जयासे स्ट्रीराट काम करते हैं जयास बांस के अंदर से वो बड़ते हैं और प्योर मिलता नहीं बड़ी मुशकल से लोग उसकर है तो वन्सलोचन है और पिपली है पिपली मगा को बोलते हैं जो मागोते हैं लंभी लॉंग पैपर हैं तो इलाइची है चोटी लाइची और दालचिनी, चोटिलाची, दालचिनी, मगा और वंशलोचन, और साथ में इनके मिश्री डाल देते हैं, ताकि इसका ठीक लगे, तो इसको आपने एक चम्मच चोटा चम्मच, टीस्पून फुल, सुबह दपैर शान, तो आपने शैद के साथ ले लेना है, तो उसे जो बल के लावा भी बहुत सारे एंटी इंफ्लामेटरी और एंटी सेप्टिक, एंटी बाटिक, उतरत ने बहुत कुछ दिया, तो किसने सोचा था कि बास में से ऐसा कुछ निकलेगा, तो वो लंग्स में ठीक करेगा, तो रिशी मुजिनी उन्हें रिसर्च करी वी आलड़ी, त जो पॉलन से लड़ी केर, तो वैसे ऐस्तमा हो, किसी वैसे नेचरल, जुकाम खांसी बुखार वे जड़ा हो, तो इसमें रिख सत्व है, तेको अल्दी कमली तो मिलती है मार्किंग में, उसमें जो कर्कुमिन एक एक्टिव तट्व होता है, कर्कुमिन उसमें पांच साथ परसंट परसंट पंजाब में तो धाई तरस तीन से जवा है नहीं या अगर उसकी होगी गड़वाल की होगी तो पांच और अगर मेगाले की होगी तो उसमें साथ से आठ परसंट यह अपने अच्छी जानकरी कठी करी हुई है तो बेसिकली जो इसके अंदर एक्टिव अंच उसका सत्व बनाना पड़ता है कर कुम में जो है अठ परसंट डीस परसंट चालीच परसंट नबबे परसंट पचानवे परसंट तो मैं इसमें 95% वाली हल्दी यूज करता हुई तो वह इमिजेटली हो हल्दी का सत्व है फटअ-फटष दिन में वह पेशन्ट जो क तो आप यहां पर क्योंकि तूलसी वैसे वेलेबल है तो आप उसके पांसे पत्ते वैसे यूज़ कर लें अगर बात बताएं आपने जो दिया है अलर्जी की बात करें मुझे लगता है कि नॉर्ट विजन की बात करें ज्यादा तर लोग जो हम वो चींग की बिमारी से प्लोम है तो क्या उसमें उसमें इक आपक अब बाकि चीजों की जुरूरत नहीं है चींगे शुके तो इस ही से इसके अंदर भी अखिला हल्दी दियंदी इसमें भी शरीष है लगे का सत्व भी है शरीष भी लिन अ रश्युगंदा भी तो यह जो चीके चुके की प्रावलम करें दो चार दिन में ठीक होता है कि कुछ दिन अगर द्वाई लेते हैं तो वो द्वाई असर करनी बंद कर देती है क्या इसके साथ यह पूरी डबी खाये का निया जिसको चीके चुके आती है ना तो इसको जो आदमी खा लेगा तो 10-15 दिन बाद वो इसकी डबी पूरी भी नहीं खा पाएगा उसकी बिभारी ठीक हो जागी जो चाहे स्टीरड खा रहा है चाहे सिट्रिजीन खा रहा है चाहे कुछ भी खा रहा है तो रुकिए मैं तोड़े दर्सों को इसे बात हो बाई ठीज आप यह सुनिये बात यह बहुत काम की चीज है मुझे लग रहा है कि यह दवाई हर घर में अर्थ रिजन में तकरीबन तकरीबन हर दूसरा आदमी क्योंकि इस रिजन में बहुत सारे फसलों पर कैमिकल्स डाले जा रहे हैं बहुत सारे इदर इंडस्ट्री है इंड वह दूशित हुई है दूशित हवा अंदर जाती है वह चीकों का कारून वनती है और दूसरा आदमी सुभा उठते ही चीके मार रहा है लेकिन जो हम लोग खा रहे हैं वह आगे चलके दमा बना रहा है यह दवाई डॉक्र विक्रम चोहान की है इनका दवा है कि एक महीना तो थे बाहर के अंटीज में है और न है हमारे वेप साइट पे भी एक्सप्रेंड है सारा कुछ डेइल में यह होगा धीन जो चीजें अब एफ यह रह अमने एक से अमने ती वररोग ठीका लेके एक से रह आटक लिए एक से अमने ओने ओड़ों से आड़ निकाले परटों पड़ेगी एमुनिटी के लिए आयरोद में चमन प्राश वर्णन है तो उस चमन रिषि थे उनकी इम्यूनिटी डाउन हो थी उसका नाम कैसे पढ़ा जो है उते ड़ो व्यू ठोव घला समय पढ़े है तो बगव विलास में पढ़ने ने उनकी डाउन है थी लिथे बचाहएम प॥ाइब तो बचाने के लिए एक योग बनाया और उसको डिभर्ण डिफृन आमला बेस्ट करने । बहुत सारी जडी मुटियां डालके उसको चर्वन उनको दिया उस अवले को प्राष्च दिया उनको प्राष्ट दिया तो उसका नाम उन्हें चर्वन अब वो चमन प्राश जो है, उसको बनाने के बहुत सारी विदियां फिर बाद में ड्वैल्प होगी, कि उसमें यह भी जड़ी बुटी डाल दो, वो भी डाल दो, यह भी अच्छी है, तो सब अपने अपने तरीके से वो चमन प्राश तो उसका वही है, एक बार चमन और क्या बात है, मदब आपने चमन रिशी को अटा दिया, मैंने नहीं अटाया, क्योंकि हमारा एक चमन प्राश आता ही था पहले से ही, तो मेरा स्टाफ में है, उन्होंने का कि सर यह इस पर आपी का नाम लगा देते हैं, तो मैंने का चलो लगा दो, बट इसके अंदर हमन काफी एड-on किया, कुछ खरब जैसी डाली है, जिससे कि और बलदाई बने, और जो इम्मिनूटी को स्टॉंग करें, तो बच्चों को हम देते हैं, और लेडिस को भी और जैंट्स को, सभी को, सब को, सब को दे सकते हैं, अच्छा की डोज कैसे लेना है, कौन सा आदमी ख है कि आएर विट में ल जो बटाई हो हो रही है, जो बलदाई हो। ठाण करने वाला हो। तो यह रसायन होस्टी है, तो दमे वाले को तो चाहिए चाहिए और बाकी इस अब लोगों को चाहिए ज़ीद एक क्शे बात बताएं कि यह तीनों ले रहे हैं , उसके साथ में यह लेना है कि जब यह ख़तम हो जा तब यह लेना है? कि नहीं साथ में इसके ले सकते हैं कि चमन प्राष्ट तो नैश्रली कोई भी किसी भी समय ले सकते हैं तो साथ में उससे इम्यूटी भी बेट अपोगी क्या बाता है ज्यादे कुछ टिप आप दा इंटर्वु देना चाहिए जो भी जो लंग्स की डिजीजिस हैं इससे करें योग प्राणायाम करें और ग्रेलू नुस्कों के बारे में समझना शुरू करें बहुत ग्यान है विलेबल यूट्यूब पे बहुत सारे ग्यानी लोग बैठे उनको भी सुने और अपना इलाज करो जहर बैठे ही करें और ज्यादा स्टी जो स्टीराइट गयरा के पड़ें और एंटी बायोटेक और यह सब चीज़ें फटाफट मतलें और साथ में एक और चीज़ आड़ करने वालाया कि आलेड दाले अगर को हवा प्लिूटीट कर लाए उसको पकड़ें उसको तो इमीज़ें लेख पकड़ें और हमारा ये वह भी बनता है फर्ज बनत तो planetarevata.com पे आप जा करके यह ले सकते हैं यहां फिर हमारे आफिस का जो नंबर है 991-559-3604-0172-521-4030 इन नंबर पे फोन करके आप हमारे team of doctors है उनसे आप consultation भी कर सकते हैं appointment भी fix कर सकते हैं वीडियो consultation होगी और मेर साथ भी appointment ले सकते तो इस तरह से आप यह घर बेठे आप चाहें वर्ल्ड के किसी कुने में हो तो हम आपको यह द्वाईया फटा-फट पचादेंगे एकर आपको डूनना हो कहीं तो आपने बोल दिया तो क्या उसको आपको संडे के दिन भी बोल सकते आपको कि भी बात कर लिए नहीं संडे को नहीं संडे को बंदा मंदे टू सेटेड़े सुबह दस वजे से लेकर शाम को आप साड़े पाईं तक तो इनिया टाइमिंग यह हैं डग्साब भूल दो मैंने आपके लिए पूछ लिया है तो ताइमिंग यह वेबसाइड यह तो कहीं बाहर बैठा बंदा मालीजे यॉर्प में बैठा है माली तो आपको हमारी वेबसाइड से सारी जानकारी मिल दाएगी तो वहां से आप उनको फोन कर सकते हैं वेबसाइड से और कर सकते हैं यह उन से और कर सकते हैं बहुत धन्यवाद आपका क्या कमाल की जानकारी दिया और मुझे लगता है कि कुछ चीजें घर पे बैठे अगर कुछ नहीं आ पा रहा है आप तक नहीं पहुंच हो पा रही तो घर पे बैठे भी कर सकता है अपने तरीके से और यह द्वाईयां तो कमाल की हैं बहुत धन्यवाद अक्रा बहुत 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 शुक्रिया थैंक्यू वरी लिक्षान डॉक्टर विक्रम चुहान उसी देख जड़ी कि कुछ दिना दे वेच बेच जड़ी है थोटी अलर्जी ख़दम कर सागी ते ना दमा दम देनाल जाएगा क्योंकि एक उच प्रोड़क्ट डॉक्र बिक्रम चुहान ने तडी सेवा चाजर किते ने देनाल कुछ दिना दे वेच बेच बेच यह तुसी जड़ा अपना दमा भी जड़ाओ ठीक कर सकते हूं बशरते यह सदे कि तुसी उना कारना वाल दवारा ना जाओ जेड़े कारना करके तुनु पहला दमा होया सी यह होएगा दवारा जाओंगे तो फिर द्वाईयां खाई चले हो सारी इंदी मैं नीच वादा तुसी यह कारन भी जोग को नाल लाल कुछ अपने श्री नूंटी करो को अपना रहन सेंड भी थी करो खान पांड भी थी करो तैस सारा कुछ तीक तुन कर देओं ता ना सिर्फ तुछ अपना आप ठीक करोंगे बल्कि आड़ा दोला भी थीक करोंगे उमीद करदेया कि तो वान्य वीडियो पसांद आई होएगी जए बढ़कान रज़ेकर करना सब्सक्राइब ना पूले हो थाड़े चैनल नो सब्सक्राइब करना ना पूले हो, अगली बार फिर हाजर हो मांगे, एक नमे मुद्दे, एक नमे महमान देनाल, उदो तक मेनू देऊ जाज़त, टाना. झाम पूले हो, एक नमे महमान देणाल ना फिर हो मांगे, एक नमे कना देए ऱे हो, तक महमान देए डाना मुद्दे, एक नमे महमान देए Ebimento करना हमे देए हो, इसा महमान देए शन्या, यगली बार लगए ऑगली वोखड़ी, एक नमे milk अापला हो, जामाना देए